सीक्वल्स बनाने का चस्का सिर्फ बॉलीवुड को नहीं, हॉलीवुड को भी बराबर का है। एक पिक्चर चली नहीं कि उसकी पूरी फ्रेंचाइजी बना डालो, और अगर कहीं बीच में उसकी कोई मूवी फ्लॉप होने लगे तो उस फ्रेंचाइजी को रिबूट कर डालो। और ऐसी एक पॉपुलर फ्रेंचाइजी की फोर्थ फिल्म मैंने देखी, Kingdom of the Planet of the Apes. मतलब ओवरऑल टेक्निकली ये टेंथ फिल्म है, लेकिन वैसे लॉजिकली ये फोर्थ फिल्म है। तो ये फ्रेंचाइजी स्टार्ट हुई थी 1968 में और तब से अब तक इसके ना जाने कितने सीक्वल्स बन चुके हैं। कोई एक लाइव एक्शन टीवी सीरीज बन चुकी है, कोई एक एनिमेटेड टीवी सीरीज बन चुकी है और फिर एक रीबूट ट्रिलॉजी भी। तो पता नहीं क्या क्या बन चुका है। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज ये है कि 1968 से ये ए फ्रेंचाइजी ना ऑडियंस को वर्ल्ड वाइड एंटरटेन करती आई है। और ये तो एक फैक्ट है कि 2011 में आई Rise of the Planet of the Apes से ये फ्रेंचाइजी अपनी क्वालिटी में एकदम कांस्टेंट रही है। अच्छी स्टोरी और एकदम ही कमाल के सीजीआई और वीएफएक्स। और अब जो ये नया पार्ट आया है, इसके trailler से भी यही लगा था कि पिक्चर अपनी क्वालिटी में कहीं पर भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करने वाली। तो इसके लास्ट थ्री पार्ट्स में मेन कैरेक्टर था सीजर का, जो कि प्ले किया था एक्टर एंडी सर्किस ने, एंड एकदम ही आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस के साथ। स्पॉइलर अलर्ट, लास्ट पार्ट में सीजर की डेथ हो जाती है, तो अगर सीजर की स्टोरी जानना चाहते हो तो इसके लास्ट थ्री पार्ट्स देख सकते हो, अदरवाइज एक क्विक रिकैप भी देख सकते हो। एक बहुत पॉपुलर चैनल है योगी बोलता है के नाम से, आप चाहो तो उनकी ये वीडियो चेकआउट कर सकते हो। लेकिन अगर इसके लास्ट थ्री पार्ट्स नहीं भी दे रखे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि यहाँ पे स्टोरी रिलेटेड तो है लेकिन कनेक्टेड नहीं है, क्योंकि कहानी 300 साल बाद की है। तो अब एक नया कैरेक्टर नोआ आ चुका है जो कि एक पर्टिकुलर एप ट्राइब को बिलोंग करता है, और वहीं पे जो विलन है प्रॉक्सिमस, वो एक डिफरेंट एप्स की ट्राइब को बिलोंग करता है। अब इन दोनों के बीच में ही कॉमन है एक लड़की।
औरत का चक्कर बाबू भैया, औरत का चक्कर।
अब वैसे तो इस दुनिया में एप्स इंटेलिजेंट हैं ह्यूमन से, और ह्यूमंस ऐसे रहते हैं जैसे कि वो स्टोन एज के टाइम पे रहते थे, लेकिन फिर भी कुछ इंटेलिजेंट ह्यूमंस बचे हुए हैं और उनमें से ही एक है ये लड़की मे, जिसके पीछे पड़ा हुआ है पिक्चर का विलन। तो जैसे कि हर पिक्चर में होता है, होना तो वही है लेकिन एक दो ट्विस्ट के साथ, और एकदम ही टॉप नॉच सीजीआई और वीएफएक्स के साथ हर एक चीज इतनी ज्यादा रियलिस्टिक लगती है कि आपको एक सेकंड के लिए भी ये फील नहीं होगा कि ये असली के एप्स नहीं है बल्कि ह्यूमंस हैं जिन्हें टेक्नोलॉजी की वजह से इतना परफेक्ट दिखाया गया है। बॉलीवुड वालों कुछ सीखो इनसे।
शिट।
तो पिक्चर का फर्स्ट हाफ पूरी स्टोरी को सेट करता है, नए कैरेक्टर्स से इंट्रोड्यूस करता है और उनके कैरेक्टर और स्टोरी दोनों को एक बिल्ड देता है। फर्स्ट हाफ में एक दो एक्शन सीन्स देखने के लिए मिलते हैं, क्वालिटी एकदम बढ़िया, लेकिन ड्यूरेशन में बहुत कम। मतलब आप एक्सपेक्ट करते हो कि हाँ इसमें और कुछ ज्यादा देखने के लिए मिलेगा, लेकिन वहीं पे एक्शन सीन खत्म हो जाता है। लेकिन नेक्स्ट हाफ जैसे ही स्टार्ट होता है, पिक्चर का पेस बढ़ता है, एक्शन सीन्स भी वापस देखने को मिलते हैं, लेकिन फिर वही चीज, क्वालिटी में बहुत ज्यादा, ड्यूरेशन में बहुत कम।
तो ओवरऑल मूवी की ड्यूरेशन है अराउंड ढाई घंटे की और इसकी लेंथ फील होती भी है, थोड़ी कम हो सकती थी, लेकिन वहीं पे इसकी लेंथ को कॉम्पेंसेट करते हैं इस मूवी के विजुअल जो एकदम ही परफेक्ट लगते हैं। अगर आपने लास्ट मूवी ऑलरेडी देखी हुई है तो आपको पता होगा कि क्या लेवल है सीजीआई और वीएफएक्स का। और उसके अलावा स्टोरी में तो कुछ ऐसा नया नहीं था, लेकिन जिस तरह से ओवरऑल ट्रीटमेंट है मूवी का तो उसके हिसाब से ये एक डिसेंट वॉच लगती है। एक और वीक पॉइंट जो मुझे लगा वो ये कि trailler में तो विलन को बहुत ज्यादा दिखा रखा था, लेकिन पिक्चर में उतना ही कम दिखा रखा था और उसको एक प्रॉपर एंगल और बिल्ड नहीं दे रखा था जो एक्चुअल में होना चाहिए था। तो रिपोर्टेडली ये मूवी भी आगे आने वाली ट्रिलॉजी का फर्स्ट पार्ट है, मतलब आगे भी और पार्ट आने वाले हैं।
क्या बोला तूने?
तो अगर आप इन एप्स की कहानी से ऑलरेडी इंप्रेस्ड हो तो डिसअपॉइंट होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। तो मैंने तो मूवी इंग्लिश में देखी, लेकिन ये हिंदी डब में भी अवेलेबल है। और अगर अब आपको ये डिसाइड करना है कि ये मूवी आपको थिएटर में देखनी चाहिए या नहीं देखनी चाहिए, तो अगर आपने इसके लास्ट पार्ट्स पहले से देखे हुए हैं तो स्टोरी वाइज शायद आप इतने इंप्रेस ना हो, लेकिन अगर आप इस फ्रेंचाइजी के ऑलरेडी फैन हो तो आप इसे जरूर थिएटर में देखना ऑप्ट कर सकते हो। और अगर आपने इसका पिछला कोई भी पार्ट नहीं देख रखा है तो भी आपको ये मूवी अबव एवरेज लगेगी और ओवरऑल आपको एक अच्छा एक्सपीरियंस देगी। तो अगर ऐसी अपनी चॉइस बनाना चाहते हो किसी भी मूवी या Web Series को लेके, और अगर ऐसा ही कंटेंट पसंद करते हो तो इस वीडियो को लाइक कर सकते हो। और अगर चैनल पे पहली बार आए हो और आपको इस टाइप का कंटेंट पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कर सकते हो, सो दैट हम मिल सके नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।